शरी शिवाय नमस्तु भ्यम हर-हर महादे। अगर आप किस्मत आपका साथ नहीं देती है, भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा है, आप समझते हैं कि आपका कोई काम ही नहीं बन रहा, बहुत ही परिशानियां आ रही है, एक छोटा सा उपाये बताऊंगी, काले धागे के साथ ये उपाये करना है, अपने शरीर के इस संग पे अगर आप ये धागा बांध लेंगे, तो आपकी फूटी किस्मत भी चमक जाएगी, रुके हुए कार्या बन जाएगे, और अगर आपकी कुंडली में शनी की महादशा चल रही है, यह साड़े साती चल रही है, यह शनी ग्रेह का कोई प्रभाव है आपके जीवन पर, तो उससे भी आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा आपके जीवन में, आपको खुशाली आएगी, सुख समरिद्धी बरकत बनी रहेगी, तो वीडियो को स्किप नहीं क जरूरी नहीं है कि आपको जो है, कोई स्पेशल कोई डोरी में लेनी है, मार्किट से भी आपको असानी से मिल जाती है, अगर घर में ही आपके कोई काला धागा डोरी, लेकिन थोड़ी मजबूत होनी चाहिए, पक्की होनी चाहिए, तो डोरी आपने लेनी है, शनी बार के हर गांट पे आपने शनी देव का कोई भी मंत्र आपको आता है, ओम, शम, शनिच्राय, नम्हा, इस मंत्र का जाप आपने नौ गांठे लगाते हुए नौ बार ही करना है, उसके बाद शान के समय जाएए शनी देव के मंदिर, आपके घर्व के पास कोई भी शनी देव का इसे आप अपने कलाई में बांद लीजिए, बांब में आपने बांद लेना है, अगर तो महिला कर रही है तो अपने लेफ्ट हैंड में बांद ले, अगर पुरुश ये उपाये कर रहे हैं तो अपने राइट हैंड में इस दोरी को बांद ले, नो गांठ लगाकर, शनी मार के दिन इस धागे को आपने अपनी कलाई में बांद लेना है, इस से आपके जीवन में खुशहाली आएगी, अगर कोई negativity होगी तो वो भी दूर होगी, इस धागे से आपको बुरी शक्तियों का प्रभाव है, वो भी नहीं लगता है, बुरी शक्तियों से आपका बचाव होता है नजर नहीं लगती है अगर आपके काम कारोबार में भी कोई नजर लगी हुई है तो वो भी दूर होती है और शनी देव की कृपा सदैव आपके उपर बनी रहती है आपके जीवन में खुश हाली आगी है तो छोटा सा उपाई है धागे को अपनी कलाई में हमेशा बांद कर रखिये जब भी इसका रंग जो है थोड़ा सा खराब हो जाए काला रंग छोड़ दे तो दुबारा से आपने इसी तरह से शनीवार के दिन आपने इस धागे को दुबारा इसी प्रोसीजर के किनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा जैशनी देए